नमस्कार दोस्तों, मैं शुक्ला सर। आ, आज मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आईआईटी जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिए हैं और उनके परसेंटाइल ठीक नहीं आए हैं, उन्हें लगता है कि इस साल की जो हमारी तैयारी थी आईआईटी की, आईआईटी का जो प्रिपरेशन था वो प्रॉपर नहीं हुआ है, तो वो एक बड़े मुश्किल के दौर में होंगे कि मैं एक सालों का Drop लूँ या फिर नहीं लूँ। ओवरऑल जो आज मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो में हम बात करेंगे उन बच्चों के बारे में जो इस साल परसेंटाइल अच्छे नहीं लेकर के आए, जिनके सिलेक्शन का चांस आईआईटी या फिर एनआईटी में बहुत कम है, तो उन्हें Drop लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। देखो बच्चों, सबसे अच्छा अगर कोई आपको जानता है तो वो खुद आप हैं, और सबसे अच्छा कोई आपकी तैयारी के बारे में जानता है तो वो खुद आप हैं। अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं हुई है और आपको लगता है कि मैं आगे भी अच्छा नहीं कर पाऊंगा, फिजिक्स नहीं समझ में आ रहे हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं समझ में आ रही है, और आपका जो आत्मविश्वास है वो बिल्कुल उखड़ गया है, तो मेरा कहना मानिए, आप फिर स्टेट बोर्ड के इंजीनियरिंग में चले जाइए, जो स्टेट में इंजीनियरिंग होता है, जैसे कि यूपी सीट है, महाराष्ट्र सीटी है या गुजरात सीटी है, जो भी स्टेट्स में इंजीनियरिंग कॉलेज है उनकी एग्ज़ाम्स को फोकस कीजिए और आप Drop मत लीजिए। आप एक साल अपना मत खराब कीजिए और इंजीनियरिंग स्टेट कॉलेज के जितने भी हैं उनमें एडमिशन लेने की कोशिश कीजिए। तो ये तो हो गए पहले कैटेगरीज के बच्चे जिनकी तैयारी कुछ भी नहीं थी और आगे भी उनमें आत्मविश्वास नहीं है कि वो एग्जाम्स को क्रैक कर पाएंगे। दूसरे ऐसे students हैं जो बहुत क्लोज हैं, जो इतने क्लोज हैं कि वो अपना आराम से एडमिशन ले सकते हैं अगर उन्हें एक साल मिल जाए तो। तो बच्चों, फिर भी मैं यहां कहूंगा कि आपको आपसे अच्छा कोई नहीं जानता। आपको अगर लगता है कि आपकी तैयारी थोड़ी बहुत कम रह गई है तो प्लीज़ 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 आप Drop ले लीजिए एक साल का, और एक साल के Drop के बाद में कड़ी मेहनत कीजिए। जिस जिस टॉपिक्स में आपको प्रॉब्लम हुआ है उस टॉपिक्स में आप अच्छे से कीजिए, ढेर सारे मॉक टेस्ट लिखिए और ढेर सारे प्रैक्टिस पेपर करते रहिए।
और आप एक साल Drop लेकर के अच्छे से सिलेक्शन आप आईआईटी या फिर एनआईटी में ले सकते हैं। क्योंकि अगर आप किसी दूसरे कॉलेज में चले जाते हैं जल्दबाजी में तो आपको अच्छा प्लेसमेंट नहीं मिलेगा, इधर उधर भटकना पड़ेगा। बेहतर है कि पढ़ाई करने के बाद ऑफिसों के धक्के खाए जाएं जॉब के लिए, बेटर है कि एक साल अपने घर में पढ़ाई कर ली जाए। तो मेरा सजेशन उन बच्चों से है जिनके पास आत्मविश्वास है, जिनमें कॉन्फिडेंस है, उन्हें सिर्फ ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी तैयारी में कमी रह गई है, हमें थोड़ी और तैयारी कर लेनी चाहिए थी, तो उन लोगों को Drop ले लेना चाहिए और कड़ी मेहनत करनी चाहिए ताकि उनका ये जो साल है वो पूरा अच्छे से चला जाए। और ढेर सारे टेस्ट पेपर लिखिए ताकि आपका सिलेक्शन नेक्स्ट ईयर काफ़ी अच्छा हो जाए। मैं आपको थोड़ा सा बताना भी चाहूँगा कि सिलेक्शन पक्का होगा अगर दो तीन चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे। एक, ऑन स्क्रीन टाइम को कम कर दीजिए। जितना वक्त आप मोबाइल को दे रहे हैं, टेलीविज़न को दे रहे हैं, वो आपके जीवन के अमूल्य पल हैं, उनको आप देना बंद कर दीजिए। देखिए, ये चीज़ें बाद में भी आप कर सकते हैं, सिलेक्शन के बाद भी कर सकते हैं। तो आप टेलीविज़न, मोबाइल, इन चीज़ों से थोड़ी सी दोस्ती कम कर दीजिए। दूसरा है कि अपने जितने भी पुराने नोट्स हैं प्लस जो नए आप बना रहे हो उसे को बार बार रिवीजन करो, क्योंकि चीज़ें वहीं से आती हैं। बच्चे सोचते हैं ये कहीं बहुत बड़ी चीज़ आ गई। मैं काफ़ी सालों से पढ़ा रहा हूँ, IIT JEE की तैयारी करवा रहा हूँ बच्चों को। मैं देखता हूँ कि सिंपल सा क्वेश्चन एक जगह से उठाया जाता है और वही दे दिया जाता है और बच्चे घूमते हैं ऐसे कि पूछो नहीं। बल्कि हम लोगों की टीचरों में एक मजाक भी होता है कि बस IIT JEE लिख करके 2009 लिख दीजिए, उसके बाद बच्चे वन प्लस वन भी कुछ अलग तरीके से सॉल्व करने लगते हैं, वन प्लस वन टू नहीं लिखते, क्योंकि बस आईआईटी का एक नाम हो गया है ऐसा, इस तरीके से इसकी ब्रांडिंग कर दी गई है कि आप लोग घबरा जाते हैं। तो मेरा पहला सजेशन है कि टेलीविज़न, मोबाइल ऐसी चीज़ों को कम कर दीजिए। दूसरा सजेशन है अपने सभी नोट्स संभालिए और जिन बुक से आप पढ़ रहे हो उससे आप कंटिन्यूअस पढ़ते रहिए, उन्हीं से बार-बार रिवीजन कीजिए, तभी जाकर के वो कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और मॉक टेस्ट ढेर सारा लिखिए। मुझे उम्मीद है कि अगली बार सिलेक्शन आपका ज़रूर हो जाएगा। तो मैंने इसको क्रिस्टल क्लियर समझा दिया है, बिल्कुल स्पष्ट बता दिया है कि जिन बच्चों का आत्मविश्वास नहीं है, जिनको लगता है कि हमारा अगले साल भी नहीं हो पाएगा, प्लीज़ वो फिर से ट्राई मत करो, आपके समय बर्बाद हो जाएंगे। और जिनको ऐसा लगता है कि नहीं हम अच्छा कर सकते हैं, हमें थोड़ा सा टाइम मिलेगा तो हम कर लेंगे और आत्मविश्वास उनमें बना हुआ है, तो प्लीज़ आपको Drop ले लेना चाहिए। धन्यवाद, आप लोग हमें सुने और ढेर सारा प्यार के लिए।